नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गणेश और आप देख रहे हो the mobile repairing YouTube channel. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ओरिजिनल सीसी फ्लेक्स का charging conector कैसे चेंज किया जाता है वो आपको मैं दिखाने वाला हूँ। दोस्तों, इस charging conector को चेंज करने के लिए मैं कौन-कौन सी चीज़ें यूज़ करने वाला हूँ और कौन सी पेस्ट यूज़ करने वाला हूँ, ये सारा कुछ डिटेल मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप प्लीज़ वीडियो को पूरा देख लीजिए और हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो सबसे पहले इस सीसी फ्लेक्स को हम एक जगह फिक्स कर देंगे और उसके बाद हम पेस्ट डाल के उस charging conector को इजी तरीके से निकाल देंगे। Charging conector के ऊपर हम एस एम डी गन को मूव करते रहेंगे और ट्वीज़र की मदद से हम charging conector को एकदम आसानी से ऊपर उठा लेंगे। तो दोस्तों, आप देख सकते हो कि हमारा जो charging conector है एकदम इजी तरीके से निकल गया है और हमारे जो प्रिंट है charging conector के नीचे वाली सीसी फ्लेक्स की जो प्रिंट एकदम अच्छी तरह से क्लीन हो गई है। हमारे पास एक नया charging conector है और इस charging conector को हम इस सीसी फ्लेक्स पर बिठाने वाले हैं। दोस्तों, इस charging conector के जो पीछे वाले जो पॉइंट है उस पॉइंट को भी हम अच्छी तरह से सोल्ड कर लेंगे ताकि हमारा सॉकेट अच्छी तरह से सीसी फ्लेक्स पर फिट हो जाए। इसलिए तो मैकेनिक की सोल्डर पेस्ट की मदद से हम charging conector की जो पीछे वाले पॉइंट है उस पॉइंट को अच्छी तरह से सोल्ड कर लेते हैं। तो दोस्तों, हमारा charging conector बिठाने के लिए पूरा रेडी हो गया है। तो charging conector को फिटिंग करने के लिए हम सोल्डरिंग वायर का भी यूज़ करने वाले हैं ताकि हमारा जो सॉकेट है एकदम स्ट्रांग बैठ जाए।
तो दोस्तों charging conector को बिठाने के लिए हम सिर्फ सोल्डरिंग गन का ही यूज़ करने वाले हैं, एसएमडी गन की कोई हमें आवश्यकता नहीं है। तो हमारा charging conector एकदम अच्छे तरह से फिट हो गया है सीसी Flex पर। तो दोस्तों इस सीसी Flex को हम एक बार मोबाइल में लगा के चेक कर लेते हैं कि वो वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो हमारा charging conector एकदम अच्छे तरह से फिट हो गया है सीसी Flex पर। तो दोस्तों इस सीसी Flex को हम एक बार मोबाइल में लगा के चेक कर लेते हैं कि वो वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि हमारा charging conector एकदम अच्छी तरह से काम कर रहा है और हमारे मोबाइल में जो चार्जिंग का जो लोगो है वो भी आ गया है। तो दोस्तों इसे एक बार हम मोबाइल को ऑन करके भी देख लेंगे अंदर की चार्जिंग दिखाता है या नहीं दिखाता है। तो दोस्तों हमारा मोबाइल भी स्विच ऑन हो गया है और अंदर हमारे जो बैटरी का जो लोगो है उसमें चार्जिंग एकदम सक्सेसफुली शो हो रही है। तो हमारा जो charging conector का जो आज का जो वीडियो था तो एकदम सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है। तो दोस्तों आज का जो वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ और हमारे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक धन्यवाद।